अब आ गए है आपके बीच रोयल इवेंट एंड डेकोरेशन आपके सहर सिल्वास में तो देर किस बात की डेकोरेशन को करवाने के लिए अभी कॉंटेक करें रोयल इवेंट एंड डेकोर से गामे गाम ब्रह्मन करी रही चे आजे जाद्रानाकर हवेली सेल्वास हमा नरोली थियमनू स्वागट करवा मा अभी होतु अने मुख्य मार्गो पर फड़ी सेल्वास नगर मा प्रभु स्री रामनी यात्रा निकरी है थी जेमा गणा युवा कार्य करता हो जोडाया आता रा रोकान करवा मा अभी हो छे परन्तु कार्य करता हो नो उट्सा आने उमंग जोईने एवल आगी रही हो छे के राम राजी आने हिंदू रास्ता तरा भापम बाराप बट जै रही हो छे विश्व हिंदू परिशत बजरंग दरे सोरी यात्रा काडवानू मुख्या एट विया तो के जे 500 वरसनी लड़ाई इंदू समाजे लड़ी आती राम बंदिर आंडोलन मा जे सित्तो टे टोटल लड़ाई इंदू समाजे लड़ी छे आतली लड़ाई लड़वा छेटा पन इंदू समाजे हार ना मानता यहमनी सक्ति नू प्रडशन सोरीय सक्ति जे इंदू समाजे एक जूट थाईने पित्यास बनाय वियो छे आजे राम मंदिर 500 वरसनी लड़ग पछी आपने साक्सी बनिया चे ना अपनी आखो समक्स बव्य राम मंदिर निर्मान ठवा जै रही हो छे जेनी प्राण पटिस्ता 2024 मां प्रभु स्री राम लल्ला अब भव्य मंदिर मां प्राण पटिस्ता मोट सो उजवाई रही हो छे तो विश्व इंदू परिशत बजरंग दर जे आपना वीर गटी प्राप्त थे आचे कार्य करता हो अने सादूसन तो तेमने साची सद्धन जली अरपन करवा माटे आजे गामे गाम आखा भारत मां आ सोर्य जागरन यात्रा ना सवरुपे प्रभु रामनो रठलाई ने एमने साची सद्धन जली अरपन करी रही हाई जैसा कि आप लोगों ने देखा कि आज नरवली चेकपोट से यात्रा की प्रवेस हुआ यह आत्रा पूरे भारत में भ्रमड कर रही है और पूरे सोरे की गाता चल रही है जो 500 वर्सों से जैसा हमारे राकेश भाई ने बताया कि 500 वर्सों से जो हिंदू ने लड़ाई लड़ी है आज उसका प्रतिफाल हमको मिलना है और आगे भी हम सनातन धर्म के लिए लड़ाई लड़ते रहेंगे हिंदू कभी कमजोर था न है और आज समापन यहां पर 11 बजे रात को हुआ है कल हमारी सोरे जागरन यात्रा पुनह यहां से चार रास्ता होकर के सिल्वासा से सीधा मसाट रखवली खडवली होते हुए खानबेल चार रास्ता जाएग लेकिन कल वापी में यह रात्रा भूमेगी और साम को एक बहुत बड़ी धर्म सभा का भी आयोजन है हम सभी सनातन भाईयों को एक बार दिल से अभारव्यक्त करते हैं अपने प्रखंड की तरफ से और सबको जैसिर राम और मैं यहां के पुलिस प्रसाषन का भी आभारव्यक्त करता हूं कि उसने बहुत अच्छा सयोग दिया जैसे पूरे भारत में प्रसाषन ने सयोग दिया है वैसे हमारे डिनेच में हमेशा हमको सयोग मिलता रहा है इसलिए हम पूरे प्रसाषन का आभारव्यक्त करते हैं आम्रत आया ये शोरे यात्रा का जो दादरानगर हविली में विराजमान हुआ और उस टाइम जीस टाइम नरोली में आज भवे सागत का एक प्रोग्राम जैसा लगा तो हमको ऐसा लगा कि सच में हिंदू राष्टर आजी लग रहा था और कल सभी सनात्निव भाईयों को हिंदू भाईयों को मैं एक ही कहना चाहता हूँ कि कल सुबो से आठ बजे से यात्रा चालो होने वाली है तो आप जरूर चोबा यात्रा में शामुईल हो मैं यही सभी युवाओं को कहना चाहता हूँ अभी यहाता हूँ एज यहाता हूँ